गाजा के राफा शहर में 31 अगस 2024 को गोली बारी के दौरान इसराइली सीना को एक सुरंग में 6 इसराइली बंधकों के शव मिले थे उस वक्त आईडियफ ने कहा था कि इन बंधकों के हत्या हमास के लड़ाकों ने की है और घटना के तुरंद बाद पूरे इसराइल में बंधकों के रहाई को लेकर उबाला गया था करीब 3 लाग से ज्यादा लोग लगातार तेल अवीव से लेकर इसराइल के अलग-अलग शहरों में विरोध प्रदर्शन कर रही है लोगों की मांग है कि नेतन्याहू हमास के साथ समझोता करके जल्द से जल्द बचे हुए बंधकों की रहाई करा है हालंके नेतन्याहू ने इस प्रदर्शन के दोरान अपने एक बयान में इसराइल की जमता और मृतकों से माफी मांगी थी और कहा था कि हम आपकी माफी चाहते हैं हम उन्हें बचाने के काफी करीब थे लेकिन हमास ने उन्हें मार दिया लेकिन अब नेतन्याहू और आईडियाफ के इस दावे पर बहुत बड़ा खुलासा हुआ है दरसल हमास की सैने शाखा अलकासिम ब्रिगेट के प्रवक्ता अबू उब्यदा ने एक बयान जारी करके कहा है क्यों बंधकों की मौत इसराइली स्ट्राइक में हुई है लेकिन इससे भी बड़ी बात उबेदा ने ये कही कि अगर इसराइल ने सैने दबाफ से बंधकों को छुडाने की कोशिश की तो वो ताबूत में इसराइल लोटेंगे अलकासिम ब्रिगेट्स का कहिना है कि बंधकों की सुरक्षा में तैनात लड़ाकों को नए दिशा निर्देश जारी कर दिये गए है अबू उबेदा ने आगे कहा कि नेतन्याहू ने समझोते पर पहुशने के बजाए सैने दबाफ की जरिये बंधियों को मुक्त करने पर जोर दिया है जिसका मतलब है कि वो ताबुतों में अपने परिवार के पास वापस जाएंगे उनके परिवारों को नहीं मृत क्या जीवित प्राप्त करने के बीट चयान करना होगा नेतन्याहू और सीना कैदियों की मौत के लिए पूरी तरह से जिमिदार है क्योंकि उनने जान बूज कर कैदियों की अदलाबदली की डील में बाधा डाली है आपको बता दे कि नेतन्याहू पर आरोप लग रही है कि वो बंधकों की रिहाई की बजाए युद्ध पर ज्यादा फोकस कर रही है और इसको लेकर इसराइल के पूर्वराजदूद एलोन तिंकास का कहना है कि ये नेतन्याहू ही है जिनके बंधकों को छुणाने या युद्ध विराम में कोई रूची नहीं है जो लोग इस घटना से इस्तद हताश और कोधित हैं उन्हें आश्यचकित नहीं होना चाहिए क्योंकि ये वही है जिसके बारे में रक्षा मंत्रे योव कैलेंड और हम सभी चुतावनी दे रहे थे कि ऐसा होगा आपको पता दे कि नेतन्याहू के रुख पर अमेरिकी राश्ट पती जो बाइडन ने भी प्रतिफिया दी उनका कहना है कि बंधकों के रहाई और युद्ध विराम को लेकर नेतन्याहू कुछ नहीं कर रही है मही कतर और मिस्र की अगवाई में हमास के साथ बाचीत भी कई बार बे नतीजा रही है मही दूसरी तरफ अब इसराइल में नेतन्याहू पर जंदा प्रदर्शन के जरीए दबाव बनाने की कोशिश कर रही है हालांकि इसका असर होता हुआ नहीं देख रहा है मही दूसरी तरफ हमास चाहता है कि इसराइली फॉज गाजा में पूर युद्धरों के और गाजा छोड कर चली जाए जबकि नेतन्याहू चाहते हैं ये आईटीएफ फिलाडेलफिया कोरिडोर पर बनी रहे जिससे इसराइल की सुरक्षा इस्तती मजबूत रहे और इसी बात का हमास विरोध कर रहा है पॉप जरुबंτο रहे 115-ishे की की आईएगरों क्वाटीएब।